नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम देखेंगे हिन्दी मॉडल पेपर का टेस्ट नंबर बारह। दोस्तों ये हमारा बारह नंबर टेस्ट रहेगा और कुल हम तीस यहाँ इसी प्रकार के टेस्ट आपके सामने रखने का प्रयास करेंगे और पर्सन वो लेकर आ रहे हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और संपूर्ण मॉडल पेपर आपके परीक्षा के न्यू पैटर्न पर आधारित रहेगा। कुल तीस प्रश्न रहेंगे, जिनमें से आपके पंद्रह प्रश्न रहेंगे वो रहेंगे व्याकरण से रिलेटेड और पंद्रह प्रश्न रहेंगे वो आपके रहेंगे टीचिंग मेथड से रिलेटेड। दोस्तों आप किसी भी भर्ती की अगर तैयारी कर रहे हैं, चाहे टेट हो, सीटेट हो, रीट हो, सभी को सभी की दृष्टि से इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर रहेगा लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के लिए। दोस्तों तो चलते हैं इस मॉडल पेपर की ओर। एक बार सभी मित्र इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और जो नए मित्र है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी के अगर आप मॉडल पेपर देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है हिन्दी मॉडल पेपर तीस, उसमें जाइए और देखिए। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आपको अंत के अंदर अपना स्कोर है वो कमेंट करके बताना है कि तीस में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए। तद्भव शब्द कौन सा है? चार शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है आपको बताना है। शब्द है आपके जंगा, गिन, चक्र, कार्य। बात तद्भव की हो रही है तो तद्भव आपका यहां पे रहेगा गिन शब्द, ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया है? पूर्वकालिक क्रिया बतानी है। ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन है ठोकर लगते ही लड़का गिर पड़ा, ऑप्शन बी है वह चाय पीकर घूमने जाता है, ऑप्शन स है विद्यार्थी आए तो कक्षा लगे, और ऑप्शन द है निरपराध को डांटते शर्म नहीं आती। पूर्वकालिक क्रिया, वह चाय पीकर घूमने जाता है, पूर्वकालिक क्रिया है दोस्तों, बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? शुद्ध शब्द बताना है दोस्तों यहां पे। संसारिक, सांसारिक, संस्कारिक और सांसारिक। शुद्ध शब्द यहां पे आपका ऑप्शन बी वाला रहेगा दोस्तों, सांसारिक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों के दो वर्ग बनते हैं, कौन कौन से? बात किसकी हो रही है? स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर। ऑप्शन है अल्प प्राण, महाप्राण, अघोष, सघोष, स्पर्श अंतस्थ, उष्म स्पर्श।
स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर हिंदी वर्णमाला के व्यंजनों के दो वर्ग बनते हैं, वो है अघोष और सघोष। ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है, जो उत्क्षिप्त ध्वनियां हैं उनका प्रयोग कौन से शब्द में हुआ है दोस्तों? यहां पे देखिए, आरजू में, खसरी में, मंजिल में, पढ़ाई में। ड कैसी है दोस्तों? उत्क्षिप्त ध्वनि है। तो चार नंबर ऑप्शन पढ़ाई के अंदर उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, कर्तव्य में प्रत्यय, जो शब्द दिया है आपको वो है कर्तव्य, इसके अंदर प्रत्यय बताना है दोस्तों। ऑप्शन है ते है, ये है, वय है या तव्य है। सही रहेगा आपका ऑप्शन द, कर्तव्य में तव्य प्रत्यय है दोस्तों, द ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? कौन सा शब्द है जिसके अंदर उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? ऑप्शन है प्रवेश, स्वाधीन, अभाव, निकम्मा। निकम्मा के अंदर आपको उपसर्ग नहीं मिलेगा, जबकि प्रवेश, स्वाधीन, अभाव तीनों के अंदर आपको उपसर्ग दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट में चलते हैं। विशेषण और सॉरी विशेष्य और विशेषण से संबंध किस समास से है? विशेषण और विशेष्य का जो संबंध है वो कौन से समास से है? अव्ययी भाव समास से, कर्मधारय समास से, तत्पुरुष समास से या द्वंद्व समास से? ऑप्शन ब कर्मधारय समास का संबंध विशेषण और विशेष्य से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। धर्म प्राण पद का विग्रह होगा। धर्म प्राण पद है, इसका विग्रह क्या होगा? ऑप्शन ए है धर्मात्मा, ऑप्शन ब है धर्म और प्राण, ऑप्शन स है जो धर्म से भीरु हो वह, और ऑप्शन द है धर्म ही है प्राण जिनके वह। ऑप्शन द आपका यहां पे सही रहेगा, धर्म ही है प्राण जिनके वह, धर्म प्राण का सही विग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विदुधे में संधि है, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि या यादि संधि। दीर्घ संधि है दोस्तों, यहां पे देखिए कौन सी संधि है? दीर्घ संधि। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर, किस क्रमांक में संधि का सही विच्छेद नहीं है?
सही विच्छेद किसमें नहीं है? ऑप्शन देखिए, वाग प्लस ईस वागीस, सत प्लस मार्ग सन्मार्ग, स्व प्लस ऐच्छिक स्वैच्छिक, गे प्लस अन गायन। दोस्तों वागीस का होता है वाक प्लस ईस, वाग ईस नहीं होता है। ऑप्शन ए सही रहेगा, सही संधि विच्छेद नहीं है, वाक प्लस ईस होता है, वाग प्लस ईस नहीं होता है यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पंडित का पर्यायवाची शब्द होगा। ऑप्शन है आले, क्षणप्रभा, विलक्षण, विसिक। पूछा किसका है? पंडित का। पंडित का पर्यायवाची होगा विलक्षण। ऑप्शन तीन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आत्मनिर्भर का विलोम शब्द बताइए। आत्मनिर्भर का क्या होता है विलोम शब्द? अनुनिर्भर, परनिर्भर, परजीवी, स्वावलंबी। परजीवी दूसरों पर निर्भर, आत्मनिर्भर खुद पर निर्भर। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अपनी गलती स्वीकार करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। अपनी गलती स्वीकार करने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? कीर्तन, कामुक, कीर्तिशेष या कायल। अपनी गलती स्वीकार करने वाला कायल। ऑप्शन डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में न, औ, पन, पा होता है उन्हें क्या कहते हैं? नपुंसकलिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग या सभी। भाववाचक संख्याएं हैं और उनके अंत में न, औ, पन, पा है तो उनको क्या कहा जाता है दोस्तों? पुल्लिंग कहा जाता है, उनको पुल्लिंग कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं। अब शिक्षण विधियों के तीस पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, सोलह से लेकर तीस तक दोस्तों। सोलह नंबर क्वेश्चन, रचना, कहानी, पद्य आदि की शिक्षा देने के साथ साथ ही प्रसंग व अवसरानुकूल व्याकरण की शिक्षा दी जाती है। यह विधि कौन सी है दोस्तों? समवाय विधि, भाषा संसर्ग विधि, आगमन विधि, इनमें से कोई नहीं। रचना, कहानी, पद्य की शिक्षा के साथ प्रसंग और अवसरानुकूल व्याकरण की शिक्षा दी जाती है समवाय विधि के अंतर्गत। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
पाठ योजना निर्माण का सर्वाधिक लाभ मिलता है किसको? ऑप्शन ए है विद्यार्थियों को, ऑप्शन बी है शिक्षकों को, सी ऑप्शन है प्रधानाध्यापक को, डी ऑप्शन है किसी को नहीं। पाठ योजना का सर्वाधिक लाभ शिक्षक को मिलता है दोस्तों, बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शिक्षण कौशलों के विकास के लिए व्यवस्था की जाती है सूक्ष्म शिक्षण की, इकाई योजना की, दल शिक्षण की, अभिकर्मित अनुदेशन की। शिक्षण कौशलों के विकास के लिए सूक्ष्म शिक्षण की व्यवस्था की जाती है। नेक्स्ट में चलते हैं। वाचिक अभिनय में किया जाता है, क्या किया जाता है? विविध बालकों द्वारा विविध बालकों द्वारा पात्रों के रूप में संवाद बोलना, शिक्षक द्वारा अभिनय, नाटक करना, कोई नहीं। वाचिक अभिनय में क्या किया जाता है? विविध बालकों द्वारा पात्रों के रूप में संवाद बोलना। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक समान शब्दों का उच्चारण सिखाने वाली विधि है। एक समान जो शब्द होते हैं उनका उच्चारण सिखाने वाली विधि कौन सी है? ऑप्शन है व्याकरण अनुवाद विधि, ध्वनि साम्य विधि, उच्चारण विधि, अनुकरण विधि। सही रहेगा आपका यहां पे ऑप्शन बी, ध्वनि साम्य विधि दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बालक को किस सोपान से पता चलता है कि उसे क्या पढ़ना है? अनुकरण वाचन से, आदर्श वाचन से, प्रस्तावना से या स्पष्टीकरण से? तो दोस्तों बालक को प्रस्तावना से पता चलता है कि उसे क्या पढ़ना है। ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से भाषा का आधारभूत कौशल कौन सा नहीं है? सुनना, बोलना, पढ़ना, विचार करना। तीनों के तीनों आधारभूत कौशल है, विचार करना कोई कौशल नहीं होता है। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जब शिक्षक द्वारा हाथ में पुस्तक लेकर वाचन कराया जाता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? अनुकरण वाचन, आदर्श वाचन, मौन वाचन, समवेत वाचन। शिक्षक हाथ में पुस्तक लेकर वाचन करवा रहा है तो उसको हम आदर्श वाचन कहते हैं। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, 24 नंबर। वह प्रविधि जिसमें विद्यार्थी अपना अध्ययन कार्य अध्यापक की देखरेख में पूर्ण करते हैं कहलाती है। स्व अध्ययन, गृह कार्य, पर्यवेक्षित अध्ययन, मौखिक कार्य।
तो मित्रों, जो पर्यवेक्षित अध्ययन है, अध्ययन प्रविधि है, इसके अंदर विद्यार्थी अपना जो अध्ययन कार्य है वो देख, अध्यापक की देखरेख में पूर्ण करते हैं। ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 25 नंबर, वर्णनात्मक कविता शिक्षण की सही विधि है। प्रश्नोत्तर विधि, तुलना सम प्रणाली, शब्दार्थ प्रणाली, व्याख्या प्रणाली। वर्णनात्मक कविता शिक्षण की सही शब्दार्थ प्रणाली, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त प्रणाली है। व्याख्या प्रणाली, व्यास प्रणाली, तुलना प्रणाली, गीत व अभिनय प्रणाली। प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त गीत व अभिनय प्रणाली है दोस्तों। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता होती है क्यों? भाषा को बोलना सीखने के लिए, भाषा के शुद्ध प्रयोग के लिए, भाषा को बोलना सिखाने के लिए, भाषा को समझाने के लिए। व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता भाषा के शुद्ध प्रयोग के लिए होती है। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। डाल्टन यानी योजना शिक्षण पद्धति किस स्तर के बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? पूर्व प्राथमिक स्तर, प्राथमिक स्तर, उच्च प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर। योजना शिक्षण पद्धति माध्यमिक स्तर के बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। खेलू द्वारा प्रमुख रूप से भाषा के जिस पक्ष का शिक्षण किया जाता है, किया जा सकता है, वह है कौन से पक्ष का? व्याकरण शिक्षण का, रचना शिक्षण, लिखित भाषा या मौखिक भाषा। खेलू के द्वारा प्रमुख रूप से भाषा के मौखिक पक्ष का शिक्षण किया जा सकता है। ऑप्शन डी सही रहेगा। और चलते हैं अंतिम 30 नंबर क्वेश्चन की ओर। इसके बाद अपना स्कोर कमेंट जरूर कर दें दोस्तों, और जिन साथियों ने अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक और शेयर कर दो जल्दी से। उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया कब तक चलती रहनी चाहिए? कब तक? जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर ना हो, जब तक छात्र रुचि लें, जब तक विद्यालय में समय मिले, जब तक अध्यापक रहे, अध्यापक चाहे।
उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया तब तक चलनी चाहिए जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर न हो दोस्तों। तो मित्रों कुल तीस क्वेश्चन मॉडल पेपर बारह के अंदर हमने देखे। एक बार कमेंट करके बताइए कि ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। अगर पसंद आए लाइक शेयर और नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करें और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।